Health Conscious लोगों की एक लंबी चौडी लिस्ट होती है, क्या चीज उन्हें करना चाहिए और क्या नहीं, जिसे वो लोग बहुत स्ट्रिक्ली फॉलो भी करते हैं, और ये सही भी है, हम सब को अपनी बोडी का खयाल रखना चाहिए, क्योंकि हम सब ज्यादा जीना चाहते हैं, पर आज कल की lifestyle जो हम जी रहे हैं, उसमें ज्यादा उमर तक जी पाना एक बहुती मुश्किल टास्क है, फास्ट फुट खाना, लेट तक सोना, अपनी सिहत का बिलकुल भी खयाल नहीं रखना, और भी बहुत कुछ, इसलिए आज हम आपके लिए कुछ ऐसे tips लाए हैं, जो कफी आसान है और आपको आपकी फेवरेट चीजे छोड़े वगैर ज्यादा उमर तक जीने में मदद करेगा, इसके लिए आपको सिर्फ कुछ हेल्दी और अजीब आदते अपनानी पड़ेगी, दस बज़े से छे बज़े के बीच में सोए, आजकर हमारी लाइफस्टाइल ऐसी हो गई है कि हम बारा बज़े सोते हैं और उठने का तो कोई fix time होता ही नहीं है, चाइनीज डॉक्टर ने बताया है कि दस से छे के बीच में सोने से हम कैसे ज्यादा जी सकते हैं, हमारा immune system 9 p.m. से 11 p.m. के बीच में हमारे body से toxin निकालता है और virus से लड़ता है, हमारा liver 11 p.m. से 1 p.m. के बीच में restore होने लगता है, और हमारे lungs 3 a.m. से 5 a.m. के बीच में clear होते हैं, इसलिए हमें इस समय पे हलकी सी खासी भी आती है, सुबह में 5 से 7 के बीच हमारा intestine clean होता है, इसलिए यही समय में हमें सोना चाहिए. लोग क्या सोचते हैं उस चीज़ को ignore करें? US के एक scientist ने ये दावा किया है कि जो लोग, लोगों के opinions को ignore करते हैं, वो लोग सबसे ज्यादा जीते हैं. जब हम लोगों की बातों पे बहुत ध्यान देते हैं, तो हम upset हो जाते हैं, और हम खुश नहीं रह पाते हैं, और जो लोग खुश नहीं रह पातें, वो लोग बहुत कम जीते हैं. लोगों का काम है कहना, सबको भूल जाओ और ज्यादा जी जाओ. ज्यादा जीनी के लिए कम नहाएं और दाद भी कम ब्रश करें. क्रेंले क्लीनिक के एक डॉक्टर ने ये कहा है, कि घरम पानी के साथ चीप क्वालिटी वाली सोप यूज़ करनी से, हमारे सकिन पे जो प्रड़क्टिव लेयर होता है, वो धीरे-धीरे निकलने लगता है, जिसकी वज़ा से हमारी सकिन इतनी ड्राइ हो जाती है, कि वो हम नहीं कर पाती हैं सेम चीज दातों के लिए डॉक्टर्स कहते हैं ज्यादा ब्रश करना आपके दातों के इनीमल को नुक्सान पहुचाता है एस्पेशले खाने के तुरंग बाद क्योंकि खानी में ऐसे भी कुछ पधार्थ आ जाते हैं जो इनीमल को सौफ्ट बना देते हैं जिसकी वज़ा से आपके दात बहुत इजिली डैमेज हो सकते हैं ज्यादा टमाटर खाने से आप ज्यादा जी सकते हो तुफ्स युनिवर्सिटी से अमेरिकन साइंटर्स ने 5000 लोगों पे करीबन 11 साह तक स्टडी की 11 साल के बाद वो लोग ये कंक्ल्यूजन पे आए कि जो लोग अपनी खाने में टमाटर को शामिल करती हैं उन लोगों में हार्ट रिलेटेट प्रॉब्लम्स 26 परसंट से कम हो जाती है ज्यादा जीने के लिए अपने अलाम वाट से छुटकारा पाए अलाम क्लॉग के बिना उट पाना हमारे लिए आजकल काफी चैलेंजिंग हो गया है जैपनिस रिसर्चर्स ये कहते हैं कि अलाम के बिना उटने की हमें आदत होनी चाहिए क्योंकि अलाम क्लॉग हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती है इस्पेशली जिनको ब्लड प्रेशर के बिमारी हो उनके लिए क्योंकि इससे उन लोगों में हार्ट अटैक के चांसे बढ़ जाते है इसकी वज़ा अलाम क्लॉग का म्यूजिक है जो जोर-जोर से बचता है हमारी नीन तोडने के लिए रात भर गेले मोजे पहन के अपनी उमर को बढ़ाए जी हाँ आपने बिलकुल सही सुना गेले मोजे पहनने के बहुत सारे फाइदे है गेले मोजे पहनने से खून के नसे थंडी हो जाती है जिसकी वज़ा से आपके टीशूज और दुसरे बोडी पार्ट्स में अच्छे न्यूट्रियंस पहुचते है और ये अच्छे न्यूट्रियंस इंफेक्शन से भी लड़ते है इसके अलावा जब आपके पैर फिर से गरम होने लगते है तब किटानू फैलाने वाले जर्म्स और टॉक्जिंस जोकी टीशू में चिपके होते है वो आपके बोडी को छोड़ देते है इस वीडियो में बताए गई आदतों से आप अपनी जिंदगी की आयू बढ़ा सकते हो इसके अलावा अगर आप भी ऐसी ही कुछ टिप से वाकिफ है तो हमारे साथ जरूर शेर करें ओकी गाइस आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें थाक्यू